सभी दोस्तों को राम राम, जय हिंद। आज मैं आपको पॉली हाउस के अंदर जो कार्नेशन की खेती होती है, उस संदर्भ में कुछ एक बातें आपके समकक्ष रखना चाह रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि कार्नेशन जो इस शेड में एक बम्पर फसल के तौर पे दिखाई दे रही है। मजबूर मजबूरन आज के परिवेश अगर करंट सिनेरियो की हम बात करें तो कोविड नाइन्टीन का दौर चल रहा है और जिसके तहत कार्नेशन की खेती पर, कार्नेशन के किसानों पर इसका बहुत ज़्यादा असर पड़ा है, क्योंकि शादी, जितनी भी शादियाँ थी वो कैंसिल हो चुकी है, लॉकडाउन लग चुका है। साथ ही साथ टूरिज़्म के अगर हम बात करें तो टूरिस्ट भी बिल्कुल अलाउड नहीं है, होटल्स इंडस्ट्री भी लगभग ठप हो चुकी है। कोई भी पार्टीज़ या ऐसे कोई स्पेशल ओकेज़न तो निश्चित तौर पे उसका तो प्रश्न ही नहीं उठता। और इस संदर्भ में कार्नेशन एक ऐसा कारोबार है जो टोटली इन चीज़ों पर निर्भर है। लेकिन कुछ एक कारणों से पिछले लगभग दो वर्षों से कार्नेशन की जो खेती है लगभग लगभग लॉस का, नुकसान का ही सौदा हम कह सकते हैं। पिछले वर्ष भी आज कल के ही समय में कार्नेशन की खेती इस तरह से प्रभावित हुई थी क्योंकि लॉकडाउन एक जीवन में ऐसी जो सिचुएशन थी अनकही अनसुनी, वो पहली बार देखने को मिली और कार्नेशन पे भी इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ा। पिछले वर्ष भी लगभग <clears throat> ये जो आप पॉली हाउस देख पा रहे हैं, ये लगभग हज़ार स्क्वायर मीटर हैं। ऐसे हमारे पास चार से पाँच पॉली हाउस है, लगभग चार पाँच हज़ार स्क्वायर मीटर में हमारा कार्नेशन था। तो पिछले वर्ष भी लगभग लगभग पंद्रह से बीस लाख का नुकसान हो गया। Somehow we sustain on this business और एक उम्मीद, एक आशा, एक नई ऊर्जा के साथ हमने फिर से इसके ऊपर खुद को कायम रखा कि एक आने वाला जो वर्ष है शायद वो हमें फिर से अच्छे रिटर्न्स दे सके और हमारा जो लॉस है वो कवर अप हो सके। लेकिन समहाउ ऐसी कुछ परिस्थितियाँ, विपरीत परिस्थितियाँ फिर से उत्पन्न हो गई कि पूरे देश में, भारत में कोविड नाइन्टीन का जो ये दौर है बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहा है। और लगभग लगभग अगर हम बात करें तो पिछले वर्ष से अगर हम कंपैरिजन करें तो निश्चित तौर पे इस वर्ष का जो कोविड है और जो समय है वो बहुत ही ज़्यादा विपरीत है, प्रतिकूल है।
और इसलिए आप देख पा रहे हैं कि ये जो बम्पर फसल है ये लगभग लगभग तबाह हो चुकी है, बर्बाद है। और हम इस शेड को खाली करने में लगे हैं ताकि इसमें कोई हम नकदी फसल लगा सके, ताकि कुछ एक तो इनकम हो, सोर्स हो सकें। क्योंकि पिछले वर्ष भी 10, 15, 20 लाख का नुकसान जो हमने सहा, एक ज़मींदार, एक किसान है हम भी, और इस साल भी अगर हम बात करें तो 10 से 15 लाख का ये नुकसान इमीडिएट समय में है। तो लगभग 30 से 35 लाख का नुकसान एक किसान, इससे ज़्यादा अगर हम बात करें, we are not a big businessman, big builders and other big daddies, but एक आम किसान होने के साथ साथ एक जिम्मेवार नागरिक भी हम लोग हैं और इसलिए अपने दायित्व को समझते हुए हम बिल्कुल भी पैनिक की स्थिति में नहीं। ये बात ठीक है कि एक आम किसान, एक आम ज़मींदार कर्ज़े में आ चुका है और इस कर्ज़ों कर्ज़े को चुकाने के लिए मुझे लगता है कि आने वाले पाँच से दस वर्ष भी लग सकते हैं, क्योंकि स्थिति ही इस तरह से विपरीत हो चुकी है कि जीवन लगभग लगभग अपनी करवट बदल चुका है। जो सोच, जो मानसिकता लगभग पिछले दो वर्षों पहले एक आम किसान की, एक आम मीडियम मध्यम वर्गीय लोगों की होती थी कि ज़िंदगी में तरक्की करनी है, आगे बढ़ना है, काम करना है, मेहनत करना है और अच्छा से कमाना है, लेकिन उसके विपरीत ऐसी कुछ एक परिस्थितियाँ आज उत्पन्न हो चुकी है जो ना बल्कि हमें फिर से नई सोच, नई इनिशिएट, नए ऐसी चीज़ें जीवन में लानी पड़ेगी, जिससे कि हमें ना बल्कि कोविड से लड़ना है, ना बल्कि अपनी आर्थिक परिस्थितियों से जूझना है, साथ ही साथ क्रिएटिविटी के साथ कुछ एक ऐसी नए रिसोर्सेज तैयार करने पड़ेंगे जिससे कि हम इस देनदारी से, इस बोझ से बाहर आ सके। Because this is a big loss. और मेरे सभी कार्नेशन मित्रों को, दोस्तों को यही एक संदेश होगा कि बिल्कुल भी ये बात ठीक है कि समय विपरीत है, हमारे पक्ष में नहीं है, लेकिन बावजूद इसके हमें फिर से खड़े होना पड़ेगा और इस संकट काल में, इस चुनौतीपूर्ण समय में हमें कंधे से कंधा मिलाकर अपने व्यक्तिगत लॉसों को भूलकर एक राष्ट्रीय इस विपदा को, इस कोरोना, इस कोविड काल को मात देकर फिर से अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रयास करना होगा। मेरा सरकार से यही विनती है, मेरा आम जनमानस से यही विनती है कि कोविड के इस काल में ये बात ठीक है कि समय निराशा का है, हर जगह अगर हम देखें तो निराशा, फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन, इस तरह की परिस्थितियाँ हम देख पा रहे हैं। बावजूद इसके हमें एक नई होप, एक नई सोच और एक नई ऊर्जा के साथ फिर से लड़ना है, क्योंकि ये जो कोविड है इसमें बिल्कुल भी हमें ना तो हथियार टेकने हैं, ना खुद को समर्पण करना है। We have to fight and we have to fight strongly. हम किसान लोग सरकार के साथ हैं, बावजूद इसके कि हम लोग बहुत ज़्यादा नुकसान झेल चुके हैं, झेल रहे हैं, बावजूद इसके we are very much staying still and strong with the country. I recommend all the peoples, all the farmers, all the carnation growers that आप सभी एकजुटता के साथ आइए। इस विपरीत और प्रतिकूल परिस्थिति में सरकार के इन फैसलों को हम बिल्कुल सहर्ष उसको हम माने और अपनी इस पीड़ा को, दुख को, दर्द को ठीक है यार, कर लेंगे सॉर्ट आउट चीज़ें। मेरा इतना ही कहना है। आप सभी को मैं नमन करता हूँ, राम राम करता हूँ, जय हिंद करता हूँ।